आज आइए हम परमेश्वर सब कुछ कर सकते हैं इस उपदेश शीर्षक के साथ परमेश्वर के वचन का अध्ययन करने का कुछ समय ले।
능히 하실 수 있는 하나님이라는 여러분 하겠습니다. 이 말씀 표현한다면 하나님은 하실 수 있다라는 아니겠습니까?
जैसा कि उपदेश शीर्षक से पता चलता है, क्या यह सच नहीं है कि परमेश्वर सब कुछ कर सकते हैं? परमेश्वर के पास जो कुछ भी वह चाहते हैं उसे पूरा करने की शक्ति और अधिकार है।
다 원하시는 대로 원하시는 만큼 원하시는 모든 것을 다 이루어낼 수 있는 능력 하나님에게 있습니다.
वह जब चाहे जितना चाहे हर चीज को पूरा कर सकते हैं। लेकिन यद्यपि परमेश्वर सब कुछ कर सकते हैं, फिर भी वह सुसमाचार को पूरा करने में इतना समय क्यों लगाते हैं?
하나님께서 다 하실 수 있는데 복음을 왜 이렇게 더디게 하세요?
हम चाहते हैं कि सुसमाचार तेजी से, बहुत आयत में
우리 마음은 좀 속도도 좀 양도 좀 뭐 좀 파워풀하게 복음의 이루어졌으면 좋겠는데
और शक्तिशाली रूप से किया जाए। लेकिन भले ही परमेश्वर सब कुछ कर सकते हैं, फिर भी कभी-कभी वह देरी करते हैं।
있으면 때로는 늦추시고
भले ही वह बहुत आयत में दे सकते हैं, लेकिन कभी-कभी वह केवल थोड़ा ही देते हैं।
많은 양을 주실 수 있는데 작게 주시고
जैसा कि व्यवस्था विवरण अध्याय आठ में लिखा है, उसने तुझको नम्र बनाया और भूखा भी होने दिया।
말씀과 같이 때로는 주리게
परमेश्वर हमारे आसपास की गति और परिस्थितियों को नियंत्रित कर रहे हैं।
상황 조절을 하나님께서 이와 같이 해나가신다는 것을 생각할 때 그 속에 하나님의 감춰져 있는 놀라운 섭리, 우리 구원을 위한 하나님의 거룩한 그 사랑이 있다는 것을 항상 잊지 마시고
इसे ध्यान में रखते हुए आइए हम परमेश्वर के पवित्र प्रेम और उनके कार्य में छिपे परमेश्वर के गहन प्रबंध को न भूले। इसे महसूस करने के द्वारा आइए हम इस आशीषित सब्त के दिन परमेश्वर को और अधिक धन्यवाद, महिमा और स्तुति चढ़ाए।
감사, 사랑을 복된 안식일에
पूरी बाइबल में हम नबियों की अनगिनत गवाहियाँ पा सकते हैं जिन्होंने घोषणा की कि परमेश्वर के लिए कुछ भी असंभव नहीं है।
선지자들은 하나님께서는 능치 없으시다는 알려놓으신 수가 있습니다.
हमारे विचार हमेशा इस दुनिया को नियंत्रित करने वाली शारीरिक सीमाओं तक बाध्य और सीमित होते हैं।
이 물리적으로 지배하는 공간 안에서의 생각이 한정되어 있습니다.
भले ही हम इस दुनिया से परे परमेश्वर की सर्वशक्तिमान सामर्थ्य और क्षमता पर विश्वास करने का दावा करते हैं, लेकिन हम अक्सर इसके बारे में भूल जाते हैं।
초월적인 믿는다라고 하는
इसलिए आज आइए हम एक बार फिर से बाइबल की शिक्षाओं को अपने हृदयों पर अंकित करें और सोचें, परमेश्वर जिन्होंने हमें एक मिशन दिया है, हमें कैसे देखते हैं।
경의 가르침을 통해서 되새겨 우리의 하나님께서 우리를 어떻게 우리 욥기서 42장의 말씀을 통해서
आइए अय्यूब अध्याय बयालीस में देखें कि परमेश्वर वास्तव में कितने शक्तिशाली है।
전지전능하신 합시다.
आइए अय्यूब अध्याय बयालीस आयत एक में परमेश्वर के वचन पर एक नजर डालें।
욥기서 42장 1절의 말씀 보도록
अय्यूब की पुस्तक अध्याय बयालीस आयत एक, तब अय्यूब ने यहोवा को उत्तर दिया, मैं जानता हूँ कि तू सब कुछ कर सकता है और तेरी युक्तियों में से कोई रुक नहीं सकती।
42장 1절의 말씀 보시면 욥이 여호와께 대답하여 가로되 주께서 무소불능하시오며 무슨 경영이든지 못 이루실 것이 없는 줄 아오라고 했습니다.
यहाँ अय्यूब की पुस्तक में यह दर्ज किया गया है कि परमेश्वर की युक्तियों में से कोई रुक नहीं सकती, यह हमारे परमेश्वर की शक्ति दिखाता है।
경영이라는 게 이루시지 못하는 일이 우리 하나님의
भले ही कुछ असंभव लगता है, लेकिन परमेश्वर निश्चित रूप से इसे इस तरह से पूरा करते हैं जैसे कि वह कुछ भी नहीं था।
불가능해 보이는 일이라 할지라도 하나님께서는 아무것도 아닌 것 같이 이루어내시고
जब परमेश्वर ने गिदोन के 300 योद्धाओं के साथ एक लाख पैंतीस हजार शत्रु सैनिकों को हराया तो उन्होंने इसे बड़ी आसानी से किया।
기도원 역사 300명을 데리고 23만 5천을 적을 시시킬 아무것도 아닌 것 같이 해내시
जब परमेश्वर ने लाल समुद्र को विभाजित किया तो उन्होंने इसे एक लाठी के साथ किया, जैसे कि वह कोई चुनौती ही न हो।
홍해를 가르실 지팡이 하나로 아무것도 아닌 것 같이 해내신 것처럼 그 많은 이스라엘 백성 딸린 사람들까지 생각해 보게 되면 30만이 넘는 엄청난 대수를 역사를 제외한 40년간 그들에게 양식을 공급해 주셨습니다.
इजरायलियों की संख्या के बारे में सोचिए। उनकी आबादी 30 लाख से अधिक थी, जिसमें सैन्य आयु के पुरुष और उनके परिवार शामिल थे। परमेश्वर ने उन्हें 40 वर्षों तक बिना कोई फसल उगाए भोजन प्रदान किया। जब हम इन सभी घटनाओं की सावधानीपूर्वक जांच करते हैं तो क्या यह आश्चर्यजनक नहीं है?
참 생각해 보면 당연히 우리 사람이 아침에 일어나서 움직이고 생각하고 교회까지 이렇게 수 있다는 조직까지 만드신
विचार कीजिए कि एक व्यक्ति कितनी आसानी से सुबह उठता है, खाता है, घूमता है और फिर चर्च आता है। परमेश्वर ने हमारे शरीर को इन सभी जटिल कार्यों को करने के लिए बनाया है। हमारे परमेश्वर वास्तव में अद्भुत और शानदार है। अय्यूब के मामले में शुरू में उसने केवल उन परेशानियों और कठिनाइयों के बारे में सोचा जो उसे पीड़ित कर रही थी, लेकिन बाद में उसे समझ आया और उसने परमेश्वर की शिक्षाओं को महसूस किया।
욥도 자신이 처한 어떤 어려움, 곤궁한 힘만 생각하다가 뒤늦게서야 하나님의 어떤 깨달음을 받고서 정신이 들어서
जब तक उसे परमेश्वर की महानता का एहसास नहीं हुआ, तब तक उसका विवेक वापस नहीं आया।
하나님의 위대하심을 생각하니까 그제서야 이제 본정신이 돌아왔습니다.
इससे पहले चूँकि वह भौतिक दुनिया में सीमित था, उसने केवल अपनी स्थिति के बारे में सोचा, जहाँ वह दर्द और पीड़ा में था, और अपने विश्वास को एक अनुचित तरीके से व्यक्त किया।
그전에는 세계 속에 갇혀 있는 그런 삶 속에서 고통받고 어려움 자신의 처지만 생각하고 참 은혜롭지 못한 믿음을 표현했던 그 시간이었습니다.
लेकिन बाद में उसने परमेश्वर की गहरी इच्छा को महसूस किया।
이제 하나님을 깨닫고 보니까 욥기서 42장에 주께서 무엇을 불러하시오며 무슨 경영이든지 이루실 것이 없는 줄 아오니 무지한 말로 이치를 모르는 자가 누구니이까?
अय्यूब अध्याय 42, मैं जानता हूँ कि तू सब कुछ कर सकता है और तेरी युक्तियों में से कोई रुक नहीं सकती। तूने पूछा, तू कौन है जो ज्ञान रहित होकर युक्ति पर पर्दा डालता है? परंतु मैंने तो जो नहीं समझता था वही कहा, अर्थात जो बातें मेरे लिए अधिक कठिन और मेरी समझ से बाहर थी, जिनको मैं जानता भी नहीं था।
내가 스스로 깨달을 수 없는 일을 말하였고 스스로 알 수 없고 헤아리기 어려운 일을 말하였다.
तूने कहा, मैं निवेदन करता हूं, सुन, मैं कुछ कहूँगा, मैं तुझसे प्रश्न करता हूं, तू मुझे बता।
내가 부탁했사오니 주여 들으시고 내가 주께 무사오니 주여 내게 알게 하옵소서.
मैंने कानों से तेरा समाचार सुना था, परंतु अब मेरी आँखें तुझे देखती है, इसलिए मुझे अपने ऊपर घृणा आती है और मैं धूल और राख में पश्चाताप करता हूं।
내가 주께 대하여 들은 것만 들었사오니 이제는 눈으로 주를 배우나이다. 그러므로 내가 스스로 안하고 흙가루와 재 가운데서 회개하나이다.
अय्यूब अध्याय 42 के वचनों के द्वारा हमें भी हमेशा परमेश्वर की महानता को याद रखना चाहिए।
욥기 42장에 나오는 우리도 늘 하나님의 위대하심을 생각해야 되겠습니다. 인간이 살고 있는 이 세계 3차원적인 세계입니다.
मानव जाति तीसरी आयामी दुनिया में जी रही है।
물리적인 어떤 역학적인 힘에 의해서 운용되도록 하나님께서 그렇게 조정을 해놓으셨습니다.
परमेश्वर ने कुछ भौतिक और यांत्रिक शक्तियों के द्वारा इस दुनिया को संचालित करने की व्यवस्था बनाई। मान लीजिए कि एक व्यक्ति है जो पृथ्वी पर 10 किलो वजन उठाने की ताकत रखता है।
지구에서 10kg의 무게를 들 수 있는 힘을 가진 사람이 있다고 한다면 달나라에는 이 지구보다도 중력이 6분의 1밖에 되지 않습니다.
चंद्रमा पर गुरुत्वाकर्षण पृथ्वी पर गुरुत्वाकर्षण का केवल एक छठा हिस्सा है। इसका मतलब है कि एक व्यक्ति जो पृथ्वी पर केवल 10 किलो वजन उठा सकता है, वह चंद्रमा पर 60 किलो वजन आसानी से उठा सकता है।
그렇다면 지구에서 10kg밖에 못 들어내는 사람이 달나라에 가게 되면 60kg도 들 수 있습니다. 그럼 우리가 어떤 공간 안에서 지금 살고 잘 생각해 보시면
इसे ध्यान में रखते हुए अब हम किस तरह की जगह पर रह रहे हैं, हमें इसके बारे में ध्यान से सोचने की जरूरत है। यदि हम चंद्रमा जैसे वातावरण में रहते जिसमें पृथ्वी के गुरुत्वाकर्षण का एक छठा हिस्सा होता है, तो हम बिना किसी कठिनाई के 60 किलो वजन उठा सकते।
달나라와 같이 지구의 중력의 6분의 1 정도밖에 안 되는 그런 환경에서 산다고 한다면 60kg 어렵지 않게 걷는 걸 낼 것입니다.
लेकिन यदि आप पृथ्वी पर रहते हैं और आपको 60 किलो वजन उठाने के लिए कहा जाता है, तो यह ज्यादातर महिलाओं के लिए मुश्किल होगा।
그러나 이 지구에 살면서 60kg 들어보라고 한다면 들어 올리기 힘들 것입니다.
लेकिन यदि आप चंद्रमा पर जाते हैं तो आप इसे बहुत आसानी से उठा सकते हैं।
달나라에 가면 아주 쉽게 들어 올릴 수 있습니다.
हम जिस तरह के वातावरण में रहते हैं उसमें हमने जो अनुभव प्राप्त किए हैं उसके आधार पर हम उस वातावरण में रहने के आदी हो जाते हैं।
어떤 세계 속에 우리가 사느냐에 따라서 공간 안에서의 그 공간 안에서의 얻어진 경험과 것에 익숙해져 있다 보면
इसीलिए कभी-कभी हमारे विचार, हमारा विश्वास और हमारे जीवन की हर चीज उस वातावरण में फंस जाती है।
생각과 모든 삶과 모든 경험이 그 공간 안에 갇혀 있어요.
परमेश्वर वह है जो इस दुनिया और हमारे पर्यावरण से परे है और हमारी कल्पनाओं से किसी भी चीज से श्रेष्ठ है।
우리가 생각하는 이 세계, 이 공간을 초월해 계신. 그래서 욥도 비로소 다시 한번 하나님을 생각하면서 하나님이 하신다면 무슨 경영이든지 이루지 못하는 것이 없으신데
इसीलिए अय्यूब ने एक बार फिर परमेश्वर के बारे में सोचना शुरू किया और कहा, ऐसा कुछ भी नहीं है जिसे परमेश्वर पूरा नहीं कर सकते और परमेश्वर की युक्तियों में से कोई रुक नहीं सकती।
사람이 잘났다고 자신의 지혜와 자신의 어떤 힘과 자신의 어떤 능력을 쏟아부어서 해보려고 하니까 잘 이루어지지
जब भी कोई व्यक्ति अपनी बुद्धि, अपनी ताकत और अपनी क्षमता से कुछ करने की कोशिश करता है तो वह कभी अच्छा नहीं होता। इसीलिए क्या हम सभी को वह नहीं होना चाहिए जो हर चीज के लिए परमेश्वर पर निर्भर होते हैं और हमेशा उनके मार्गदर्शन का पालन करते हैं?
하나님께서 인도하심을 따라서 살아갈 줄 아는 누가 되어야 되지 않겠습니까?
जब हमारे पास परमेश्वर की सही समझ होती है तो हम स्वयं को छोड़ सकते हैं।
하나님에 대한 올바른 깨달음이 자기를 내려놓을 수 있습니다.
यह सिर्फ हार मानने से अलग है, यह एक गहरी अनुभूति होने से उत्पन्न होना चाहिए।
포기하고 상황이 다르죠. 깨달음에서 나오는 내용이 되어야 우리 계속해서 마태복음 19장
आइए हम मत्ती अध्याय 19 में परमेश्वर के वचन को पढ़ना जारी रखें। आइए हम मत्ती अध्याय 19 आयत 26 पर एक नजर डालें।
마태복음 19장 26절의 말씀
आयत 26,
26절의 말씀 보시면 예수께서 저희를 보시며 가라사대 사람으로는 어떻다고요?
यीशु ने उनकी ओर देखकर कहा, मनुष्य से तो यह मनुष्य की शक्ति के साथ कैसा होगा?
사람의 능력으로는 할 수 없는 일이지만 하나님으로서는 어떻다고요?
यह नहीं हो सकता, परंतु परमेश्वर से यह कैसा होगा? सब कुछ हो सकता है।
있습니다.
यह यीशु ने हमें सिखाया है।
예수님께서 깨우쳐 주신 내용입니다.
जब हमारे पास इस तरह का विश्वास होता है, केवल तब भी परमेश्वर का पवित्र आत्मा सभी लोगों में वास कर सकता है।
가지고 있기 그제서야 비로소 모든 사람들에게는 하나님의 성령이 깃들게 된다는 것을 창세기 18장에서도 확인합니다.
आइए उत्पत्ति की पुस्तक अध्याय 18 के माध्यम से इस शिक्षा की पुष्टि करें। कुछ लोग सोच सकते हैं, क्या हम वास्तव में सामरिया और पृथ्वी के छोर तक सुसमाचार का प्रचार कर सकते हैं?
우리가 이렇게 해서 사마리아 땅
हमें किसी चीज की चिंता करने की जरूरत नहीं है। हमें केवल वही करने की आवश्यकता है जो परमेश्वर हमें करने के लिए कहते हैं।
하시는 일곱 바퀴를 다 돌렸는데도 누가 무너진 기세를 보이지 않았어요.
जब इजरायली यरीहो के चारों ओर सात बार घूमे लेकिन यरीहो नहीं गिरा, तो उनके मन में कौन से विचार आए होंगे?
이스라엘 백성들은 어떤 생각을 가졌어요? 야, 저게 과연 무너질까?
उन्होंने सोचा होगा, क्या यरीहो सचमुच गिर जाएगा?
라고 하나님께서 모두가 다
लेकिन परमेश्वर ने कहा, सभी लोग एक साथ चिल्लाए।
백성들은 하나님을 그 분명하기만 하면
उन्हें बस इतना करना था कि वे परमेश्वर पर विश्वास करें और जैसा उन्होंने कहा है वैसा ही करे।
외치고 나니까 거기에는 생각지도 못했던 역사가 일어나요.
जब वे चिल्लाए तो कुछ अकल्पनीय हुआ। भौतिक दुनिया में हमने केवल इसका अनुभव किया है कि कोई चीज तभी ढहती है जब एक निश्चित बल लगाया जाता है।
물리적인 세계 속에서 물리적인 힘을 가했을 때 무너지는 그런 것만 우리가 경험을 했지. 하나님의 어떤 신비의 능력을 가지고 무너지게 하시는 이 경험들은 자주 보는 경험이 아닙니다.
हम परमेश्वर की रहस्यमयी शक्ति के साथ अक्सर कुछ ढहने का अनुभव नहीं करते।
그러다 보니까 많은 사람들은 습관적으로 익숙해져 있는 이 물리적인 세계 보아왔던 지식과 경험, 참 어떤
इस वजह से बहुत से लोग भौतिक दुनिया में अपने ज्ञान और अनुभव के आदी होते हैं और उन अनुभवों और वातावरण के आधार पर निर्णय लेते हैं।
그 중심으로서 모든 것을 결정하니까 이 믿음의 세계에 대해서 믿음이 이제 못하는 겁니다.
इसीलिए विश्वास की दुनिया में उनका विश्वास जल्दी नहीं बढ़ सकता। हमें परमेश्वर के बारे में सोचना चाहिए।
생각하셔야 돼요.
हमें यह नहीं भूलना चाहिए कि सभी तारों का गुरुत्वाकर्षण पृथ्वी के समान नहीं होता।
지구에 있는 같은 환경을 가지고 달과 같은
चंद्रमा जैसे तारे हैं जिनका गुरुत्वाकर्षण अलग-अलग है।
다르다는 사실 우리 잊어서는 안 되죠. 예. 지구 환경에 익숙했던 달나라에 가면 높이 뛰기도 훨씬 잘할 수 있어요.
हम पृथ्वी के पर्यावरण के बहुत अभ्यस्त हैं। जब हम चंद्रमा पर जाते हैं तो हम बहुत ऊंची छलांग लगा सकते हैं। उदाहरण के लिए, यदि आप पृथ्वी पर एक मीटर ऊंची छलांग लगा सकते हैं तो आप चंद्रमा पर छह मीटर ऊंची छलांग लगा सकते हैं।
지구에서는 1m 정도 높이를 있는 사람 같은 달나라에 가면 6m를
यदि कोई पृथ्वी पर छह मीटर ऊंची छलांग लगाता है तो हम उसे मनुष्य नहीं मान सकते, वह अवश्य ही एक एलियन होगा।
지구에서 6m 한다면 지구인이 아니에요.
लेकिन चंद्रमा पर छह मीटर से अधिक ऊंचा कूदना आसान है।
달나라에 가면 쉽게 6m
यह इस बात पर निर्भर करता है कि हम किस तरह के वातावरण में रहते हैं।
이것은 우리가 어떤 사느냐에 문제가
अब हम जिस वातावरण में रह रहे हैं वह तीसरा आयाम है और परमेश्वर ने उन आत्माओं को जिन्होंने स्वर्ग में पाप किया है अदृश्य जंजीरों से कैद किया है।
지금 우리가 살고 있는 이 환경은 3차원적인 내용으로서 하나님께서 그 공간 안에 범죄한 영혼들을 보이지 않는 사슬로 지금 가둬놓고 계십니다. 이것이 이제
जब वे जंजीरें हटा दी जाएगी तो वह क्षण जब हमें परमेश्वर की महानता और सर्वशक्तिमान सामर्थ्य का एहसास होगा निश्चित रूप से आ जाएगा।
얼마나 느낄 분명히 지금은 비행기를 타야만이 이렇게 갈 수가 있고 그런 어떤 입장이지만 하나님께서 이 육체의 장막을 벗게 하시는 그날에는 하늘의 몸을 우리에게 높이 6m가 뭡니까?
आजकल आप किसी दूर देश में केवल हवाई जहाज से जा सकते हैं, लेकिन जिस दिन परमेश्वर हमारे शरीर के तंबू को हटाएँगे और हमें स्वर्ग में आत्मिक देह पहनाएँगे, उस दिन छह मीटर ऊँचा कूदना कुछ भी नहीं होगा। हम स्वर्ग के राज्य में चारों ओर उड़ने में सक्षम होंगे।
하늘나라 날아다니는
चूँकि परमेश्वर हमें यह महिमामयी दुनिया देंगे,
영광의 세계 허락하실 것이니까 그러면 천국에 대한 믿음을 하나님은 것을 다 하실 수 있는데
इसलिए आइए हम स्वर्ग पर विश्वास करें और सोचें, परमेश्वर सब कुछ कर सकते हैं। फिर उन्होंने हमें इन चीजों को करने का अवसर क्यों दिया?
왜 우리에게 이런 일을 허락해 정말 복받는 기회 또 영생 얻을 수 있는 기회 죄사함 얻을 수 있는 기회 구원받을 수 있는 기회
आशीषों को प्राप्त करने, अनंत जीवन प्राप्त करने, पापों की क्षमा प्राप्त करने और उद्धार प्राप्त करने का अवसर।
이 세상 세계 모든 인류 인생들에게
परमेश्वर इन अवसरों को पृथ्वी पर सारी मानव जाति को देना चाहते हैं, इसलिए उन्होंने हमें यह कार्य सौंपा है।
뜻대로 다 하실 수 있는 일도 우리에게 기회를 주시기 위해서 하나님께서 아니하시고 일을 맡기셨다는 사실을 더 느끼시기 바랍니다.
भले ही वह इसे किसी भी समय कर सकता है, हमें इस महत्वपूर्ण एहसास तक पहुँचना चाहिए। आइए हम उत्पत्ति अध्याय 18 में एक बार फिर इसकी पुष्टि करें।
그 장면을 우리 창세기 18장에서 확인을 한번 해봅시다.
उत्पत्ति अध्याय 18 आयत 10,
18장 10절에 그가 가라사대 기하기 이를 때 내가 분명히 네게로 돌아오리니 내 아내 사라에게 아들이 있으리라 하시니 사라가 그의 장막문에서 들으니 아브라함과 사라가 나이 많아 늙었고 사라의 임신은 끊어졌다.
उसने कहा, मैं वसंत ऋतु में निश्चय तेरे पास फिर आऊँगा और तेरी पत्नी सारा के एक पुत्र उत्पन्न होगा। सारा तंबू के द्वार पर जो अब्राहम के पीछे था सुन रही थी। अब्राहम और सारा दोनों बहुत बूढ़े थे और सारा का मासिक धर्म बंद हो गया था। इसीलिए सारा मन में हंसकर कहने लगी, मैं तो बूढ़ी हूँ और मेरा पति भी बूढ़ा है, तो क्या मुझे यह सुख होगा?
사라가 이르되 내가 노쇠하였고 내 남편도 늙었으니 내게 낙이 있으리라. 여호와께서 아브라함에게 이르시되 왜 웃으며 이르기를 내가 늙었거늘 어떻게 아들을 낳으리요 하니 여호와께 뭐라고 했습니까?
तब यहोवा ने अब्राहम से कहा, सारा यह कहकर क्यों हँसी कि क्या मेरे जो इतनी बूढ़ी हो गई हूँ सचमुच एक पुत्र उत्पन्न होगा? उन्होंने उसे क्या जवाब दिया? क्या यहोवा के लिए कुछ भी कठिन है?
능치 못할 일이 있겠는가?
यहां आयत में यह शिक्षा कौन दे रहा है?
누가 이 가르치고 하나님 신이 가르치고 계십니다.
परमेश्वर स्वयं हमें यह शिक्षा दे रहे हैं।
또 마태복음 19장에
मत्ती अध्याय 19 में भी यह लिखा है, मनुष्य से तो यह नहीं हो सकता, परंतु परमेश्वर से हो सकता है, क्योंकि परमेश्वर से सब कुछ हो सकता है।
할 수 있는
यीशु ने स्वयं यह शिक्षा दी थी।
예수님께서 그 가르침을 주셨습니다. 하나님은 다 하실 수 있습니다.
परमेश्वर सब कुछ कर सकते हैं। हमें उस दुनिया को जिसे परमेश्वर संचालित करते हैं और नियंत्रित करते हैं, उस दुनिया के समान नहीं समझना चाहिए जिसमें हम वर्तमान में रहते हैं।
하나님께서 운영하시고 하는 세계를 우리 인간이 사는 세계와 똑같이 않겠습니까? 하나님의 세계에서 바라볼 때에는 이런 일들은 참으로 아무것도 아닙니다.
परमेश्वर के दृष्टिकोण से इस दुनिया में सभी चीजें वास्तव में महत्वहीन है। एक मनुष्य के दृष्टिकोण से हम सोच सकते हैं, क्या हम वास्तव में ऐसा कर सकते हैं?
우리 사람이 바라보게 될 때 이 일을 과연
सभी लोगों, हमें परमेश्वर के बारे में सोचना चाहिए। परमेश्वर सब कुछ कर सकते हैं।
모든 일들이 능치 못할 일이 없다는 사실.
परमेश्वर के साथ सब कुछ संभव है। अय्यूब अध्याय 42 में, मत्ती अध्याय 19 और उत्पत्ति अध्याय 18 में भी परमेश्वर ने हमें इस तथ्य के प्रति जागृत किया।
욥기서 42장에서 마태복음 19장에서 창세기 18장에서 또 예레미야 32장
आइए हम यिर्मयाह की पुस्तक अध्याय 32 भी खोलें। आइए हम यिर्मयाह अध्याय 32 आयत 17 देखें।
예레미야 32장 17절의 말씀을 보겠습니다.
हे प्रभु यहोवा, तूने बड़ी सामर्थ्य और बढ़ाई हुई भुजा से आकाश और पृथ्वी को बनाया है।
주 여호와여 큰 능과 크신 팔로 천지를 지으셨사오니 그에게는 능치 못할 일이 없으시니이다.
तेरे लिए कोई काम कठिन नहीं है। परमेश्वर ने आकाश और पृथ्वी को बनाया।
지으시고 땅도 지으시고 지구가 아무런 동력원도 없이 45억 세월이 그대로 돌아가도록
परमेश्वर ने पृथ्वी को बिना किसी शक्ति स्रोत के 4.5 अरब वर्षों तक अपने आप अपनी धुरी पर घूमने और परिक्रमा करने दिया।
우리 휴대용 좀 이제 많이들
आप में से कई लोग जल्दी ही एक पोर्टेबल पंखा लेकर चलेंगे।
배터리 넣어놓으면 하루나 제대로 쓸 수 있습니까?
इसकी बैटरी कितने समय तक चलेगी? शायद एक या दो दिनों तक। भले ही परमेश्वर पृथ्वी को 4.5 अरब वर्षों से घुमा रहे हैं, लेकिन यह बिना किसी समस्या के चल रही है।
이 지구를 45억 년 지금 아무런 이상 없이 돌아가고
क्या यह चकित करने वाला नहीं?
않습니까?
परमेश्वर निश्चित रूप से हमारे चारों ओर सभी प्रकार की अविश्वसनीय परिस्थितियों का निर्माण कर सकते हैं।
주님의 놀라운 어떤 하나님으로서 있습니다.
लेकिन कभी-कभी हम अपने आप से सोचते हैं, सामरिया और पृथ्वी के छोर तक सुसमाचार का प्रचार कब होगा?
그런데 때로는 우리가 스스로 생각할 때 아니 언제 사마리아 땅을
हमने जो कुछ भी व्यक्तिगत रूप से सीखा और अनुभव किया है, उसके आधार पर ही हम हर चीज का न्याय करते हैं।
자신이 겪어왔던 학습된 경험 환경만 모든 것을
यदि हम किसी से कहें कि आप छह मीटर ऊंची छलांग लगा सकते हैं, तो वह व्यक्ति हम पर विश्वास नहीं करेगा।
6m 높이 뛰기 충분히 할 수 있어 라고 얘기를 믿지 그러나 그 사람을 달에 데려가서
लेकिन यदि हम उस व्यक्ति को चंद्रमा पर ले जाएं और उसे छलांग लगाने दें, तो वह आसानी से छह मीटर ऊंची छलांग लगा सकता है।
쉽게 6m 능력을 갖출 수 있다는 것을 우리가 이 물리적인 어떤 세계 속에서 일어나는 어떤 현상만 가지고도 우리가 어떤 것이 있을 때 가능하고 어떤 불가능했는가를
जब हम इस भौतिक दुनिया में होने वाली घटनाओं को देखते हैं, तो इन्हें हमें सोचने के लिए प्रेरित करना चाहिए कि जब चीजें संभव थी तब हम कहाँ थे, और जब चीजें असंभव थी तब हम कहाँ थे।
있겠습니다.
परमेश्वर की दुनिया का अनुभव करने के लिए हमें विश्वास की दुनिया की आवश्यकता है।
믿음이라는 그 세계를
जब हम विश्वास की दुनिया में सब कुछ देखते हैं तो परमेश्वर के वचन में कोई झूठ नहीं है, उनकी बातें भरोसेमंद है।
믿음의 안에서 모든 것을 바라보게 될 때 하나님 하신 하나도 거짓이 다
निश्चित रूप से जैसा परमेश्वर ने कहा वैसा किया जा सकता है।
반드시 그렇게 이루어질 수 있습니다. 욥기서 42장, 마태복음 19장, 창세기 18장, 예레미야 32장 선지자들의 주께는 능치 못할 일이 없으시니이다.
अय्यूब अध्याय 42, मत्ती अध्याय 19, उत्पत्ति अध्याय 18 और यिर्मयाह अध्याय 32 में नबियों ने लगातार गवाही दी कि यहोवा के लिए कोई काम कठिन नहीं है।
주께는 능치 못할 일이 없으시니이다. 그런 말씀으로 일관되어 있습니다.
परमेश्वर से सब कुछ हो सकता है। जो लोग बाइबल पर विश्वास नहीं करते, जैसे नास्तिक और वे जो बाइबल का विरोध करते हैं, ये नहीं मानते कि परमेश्वर ने लाल समुद्र को एक लाठी से विभाजित किया।
성경을 믿지 않는 무신론자들이나 성경을 홍해를 하나님께서 가르셨다라고 믿지를 않습니다.
वे इस पर विश्वास नहीं कर सकते, ऐसा इसलिए क्योंकि उन्होंने केवल शारीरिक दुनिया देखी है।
믿을 수가 없어요. 물리적인
हम जिस तीसरी आयामी दुनिया में रहते हैं, उसमें समुद्र को कभी भी एक लाठी से विभाजित नहीं किया जा सकता है।
우리가 살고 있는 이 3차원 세계 속에서는 절대 지평선을 내밀었을 때 바다가 갈라지는 세상이 아닙니다.
그러나 하나님의 믿음의 세계 안에서는 그것이 가능합니다.
लेकिन परमेश्वर के विश्वास की दुनिया में यह सब संभव है, सब कुछ संभव है।
모든 것이 가능합니다.
इसीलिए परमेश्वर ने क्या कहा?
그래서 우리 하나님께서 뭐라고 했죠?
परमेश्वर ने कहा, विश्वास रखो। जब हमारे पास विश्वास होगा तो किस तरह की दुनिया बनेगी?
믿음을 가질 때 어떤 세계가 형성됩니까?
भले ही हम इसे अपनी नग्न आंखों से नहीं देख सकते, लेकिन विश्वास की दुनिया बनेगी।
우리 눈으로는 볼 수 없지만 믿음의 세계가
विश्वास की दुनिया में हम यरीहो को घिरा सकते हैं और लाल समुद्र के बीच में सूखी जमीन पर मार्ग बना सकते हैं।
믿음의 세계 안에서 여리고도 무너뜨릴 수 있고 홍해도 육지같이 길로 만들어낼 수가 있습니다.
यीशु ने कहा, यदि तुम्हारा विश्वास राई के दाने के बराबर भी हो तो इस पहाड़ से कह सकोगे, यहां से सरक कर वहां चला जा, तो क्या होगा?
그리고 한 믿음만 있어도 이 산을 들어서 어때? 저리로 옮겨오라 하더라도 옮겨질 수 있다고 했습니다.
तो वह चला जाएगा। क्या यीशु ने हमें झूठी शिक्षा दी?
예수님께서는 거짓된 가르침을 주신 것입니까?
नहीं, उन्होंने नहीं दी। अब हम एक ऐसी दुनिया में बद्ध है जो भौतिक समय और स्थान से सीमित है।
우리는 지금 물리적인 시간과 공간에 제약이 있는 그 세계 속에 갇혀 있습니다. 이제 이 세계를 벗어나게 된다면 하나님께서 펼쳐놓으신 광활하고 무한한
एक बार जब हम इस दुनिया को छोड़ देते हैं तो हम उस विशाल और अनंत ब्रह्मांड स्वर्गीय दुनिया को महसूस करेंगे जिसे परमेश्वर ने हमारे लिए खोला है।
또 우리 그 세계를 이 땅의 어떤 시선과 감각 기관으로서 보는 것이 아니라
हम इस नई दुनिया को उन पांच इंद्रियों के माध्यम से नहीं देख पाएंगे जिनका हम इस दुनिया में उपयोग करते हैं।
하나님께서 보여주신 천상의 그 휘황하고 찬란한
इसकी महिमा और वैभव इतना महान है कि हम इसे केवल अपनी स्वर्गीय इंद्रियों से ही देख सकते हैं।
우리의 어떤 감각 기관을 가지고 세세로 느끼고 바라보고 감동하고 놀라워 경이로워하는 훌륭한 시간들을
आप और मैं निश्चित रूप से इस शानदार क्षण का सामना करेंगे जब हम इस अद्भुत नई दुनिया में हमेशा के लिए अपनी सभी इंद्रियों से चकित होंगे।
맞이하게 되었습니다. 그래서 믿음이 없이는 하나님을 기쁘시지 못한다라고 말씀하셨습니다.
इसीलिए परमेश्वर ने कहा, विश्वास के बिना परमेश्वर को प्रसन्न करना असंभव है। परमेश्वर हमें बाइबल के द्वारा दिखा रहे हैं कि विश्वास की दुनिया कैसी है।
이 성경을 통해서 믿음의 세계의 방법을 보여주고 계십니다.
भले ही हम भौतिक दुनिया में रह रहे हैं, लेकिन हमें पृथ्वी के गुरुत्वाकर्षण से विवश नहीं होना चाहिए।
물리적인 세계 속에 지구의 중력만 있지만 믿음의 세계 안에 있는
आइए हम विश्वास की दुनिया में रहें जो इस दुनिया के गुरुत्वाकर्षण से सीमित नहीं है। जब अय्यूब ने यह महसूस किया तो उसने कहा, परमेश्वर वास्तव में अद्भुत है, वह सर्वश्रेष्ठ है।
그래서 욥도 그것을 깨달으니까 정말 참 대단하시고 것이다. 예수께서 너희 사랑
साथ ही यीशु ने कहा, तुम इसे अपने आप नहीं कर सकते, चूंकि तुम इस भौतिक दुनिया की सीमाओं द्वारा नियंत्रित किए जाते हो, इसलिए तुम इसे प्राप्त नहीं कर सकते।
이 땅에 물리적인 세계 지배를 받고 있는 너희들의 어떤 정신으로서는 이룰 수 없는 그런 일이에요.
लेकिन परमेश्वर के साथ सब कुछ संभव है।
하나님으로서 능히 다
परमेश्वर ने यहोशू से कहा, सातवें दिन सात बार नगर के चारों ओर घूमो, तब नगर गिर जाएगा।
여호수아에게 7일째 일곱 바퀴를 돌고 그러면 성이 무너집니다.
सातवें दिन उन्होंने सात बार नगर का चक्कर लगाया, लेकिन नगर मजबूत और स्थिर रहा।
7일째 일곱 바퀴를 돌았지만 성은 여전히 끊임없이
किसी भी शारीरिक शक्ति से इस पर विजय प्राप्त करने की संभावना नहीं थी।
그 어떤 육신적인 힘으로도 넘어갈 것 같지 않았습니다.
लेकिन जब इजरायली सातवें दिन लगभग सात बार घूमे, तब परमेश्वर ने पहले ही विश्वास की दुनिया में यरीहो को गिरा दिया था।
하나님께서는 이 믿음의 세계 속에서 이미 여리고는 이스라엘 백성들이 7일째 일곱 바퀴를 도는 동안 다 오셨습니다.
केवल जब परमेश्वर ने कहा, चिल्लाओ तो भौतिक दुनिया से संबंधित लोगों ने विश्वास की दुनिया में जो कुछ भी हुआ उसका प्रदर्शन देखा।
외치라 그 순간 이 물리적인 세계에 속해 있는 사람들 그 영적인 현상을 바라보게 되는 것입니다.
यहाँ तक कि राई के दाने जितना छोटा विश्वास भी विश्वास की दुनिया में इन सभी चीजों को हिला सकता है।
믿음만 있어도 믿음의 세계 모든 것이
परमेश्वर वह है जो विश्वास की दुनिया को नियंत्रित करते हैं, जहाँ ऐसा कुछ भी नहीं है जिसे पूरा नहीं किया जा सकता, और जैसी उन्होंने योजना बनाई है वैसे ही सब कुछ पूरा होता है।
이처럼 전 경험이든지 없으신 믿음의 세계를 네.
इसलिए हमें दृढ़ता से परमेश्वर की प्रतिज्ञा पर विश्वास करना चाहिए कि यह सुसमाचार सामरिया में और पृथ्वी के छोर तक शीघ्रता से प्रचार किया जाएगा।
저도 여러분 널리 하신 그 모든 약속의 그 말씀을 굳건히 믿으셔야 되겠고 또 여호수아와 이스라엘 군대처럼
जब परमेश्वर कहते हैं सातवें दिन चारों ओर सात बार घूमो, तो हमें चारों ओर सात बार घूमना चाहिए।
7일째 한 바퀴를 돌아야 됩니다.
हमें अपने आप से यह नहीं कहना चाहिए, इससे कोई फर्क नहीं पड़ता कि मैं एक बार घूमूं या सात बार।
한 바퀴 돌 때나 일곱 때나 거기서 그렇게 해서는 안
विश्वास की दुनिया में हर बार जब हम घूमते हैं तो यरीहो के पतन की सभी शर्तें एक साथ आती है और परमेश्वर अपने वचन के पूरा होने के लिए वातावरण और परिस्थितियों का निर्माण करते हैं।
믿음의 세계 속에서 한 바퀴를 돌 때마다 이미 여리고는 무너질 수 있는 모든 조건이 도는 그 전부 적용하여 이루어질 수 있는 환경 조건을 하나님께서 놓으십니다. 바퀴를 돌아도 물리적인 세계
भौतिक दुनिया में भले ही वे सात बार चारों ओर घूमे, लेकिन यह उनके पहली बार घूमने जैसा लग सकता है, लेकिन विश्वास की दुनिया से देखने पर यह अलग है।
똑같은 것처럼 보이죠. 믿음의 세계와
जैसे ही वे एक बार और फिर दो बार घूमे, वह गिरने लगा, और जब वे चारों ओर छह बार और सात बार घूमे तो यह पूरी तरह से धूल में बदल गया।
한 바퀴 돌 때보다는 두 바퀴 돌 때, 두 바퀴 돌 때보다는 여섯 바퀴 돌 때가, 여섯 바퀴 돌 때보다는 일곱 바퀴 돌 때는 완전히 가루를
लेकिन भौतिक दुनिया में हमारी नग्न आंखों के लिए ऐसा लग रहा था कि पहले चक्कर और सातवें चक्कर के बीच कुछ भी नहीं बदला है।
물리적인 세계에 있는 우리의 육안으로 볼 때는 한 바퀴 돌 때와 일곱 바퀴 돌 때, 첫날 한 바퀴 돌 때와 일곱째 날 일곱 바퀴 돌 때 아무 변화가 없는 것처럼
यह ऐसा था जैसे पहले दिन के पहले चक्कर में और सातवें दिन के सातवें चक्कर में कोई अंतर नहीं था। परमेश्वर विश्वास की दुनिया में निवास करते हैं।
세계 속에 우리는 이 물리적인 세계 속에 살고 있습니다.
हम भौतिक दुनिया में रहते हैं।
지구와 달의 차이가 있는 것처럼
हम सभी को यह समझना चाहिए कि जिस तरह पृथ्वी और चंद्रमा का गुरुत्वाकर्षण अलग-अलग है, उसी तरह भौतिक दुनिया में हम जिस प्रकार परमेश्वर के वचन के पूरा होने की उम्मीद करते हैं, वह विश्वास की दुनिया में अलग है।
믿음의 세계는 달과 그 모든 말씀하신 모든 그 내용들이 이루어지는 각도가 서로 다르다는 사실을 알고 계시리라고 믿습니다. 예, 그래서 하나님께서 모세에게 홍해로 내밀라고 했을 때 믿음의 세계 속에 계시는
जब परमेश्वर ने मूसा से कहा, अपनी लाठी को लाल समुद्र की ओर बढ़ा, तो उसकी आज्ञाकारिता, विश्वास और इस तथ्य ने कि वह परमेश्वर के वचन को अमल में लाया, विश्वास की दुनिया में परमेश्वर की शक्ति को सक्रिय किया।
그대로
तब चीजें दृश्यमान वास्तविकता में प्रकट होने लगी।
현실에
भौतिक दुनिया में रहने वाले लोग इसे चमत्कार कहते हैं।
이걸 이제 물리적 세계에 사는 사람들은 기적이다 이렇게 표현할 뿐이죠.
भाइयों और बहनों, आज आइए हम इस तथ्य पर विचार करें कि परमेश्वर विश्वास की दुनिया में रहते हैं, जहाँ सब कुछ पूरा किया जा सकता है, और यह कि विश्वास की दुनिया में परमेश्वर पूरी पृथ्वी और ब्रह्मांड पर शासन करते हैं और इसे संचालित करते हैं।
여러분과 저는 하나님은 모든 것을 믿음의 세계 믿음의 세계 속에서 온 우주를 또 지구를 통치하시고 다스리시고 운영하고 계신다는 것을 생각하셔서 하나님에 대한 우리의 믿음을 결코 잃어버리지 않는 그런 자세가 꼭
इसे ध्यान में रखते हुए आइए हम परमेश्वर पर अपना विश्वास कभी न खोए। तब हमें परमेश्वर की इस गवाही पर कैसी प्रतिक्रिया देनी चाहिए कि राज्य का यह सुसमाचार सामरिया और पृथ्वी के छोर तक प्रचार किया जाएगा?
그러면 우리 하나님께 이 복음이 사마리아와 땅끝까지 전파된다라고 어떻게 해야 되겠습니까?
हमें उस पर विश्वास करना चाहिए।
믿어야
मरकुस के ऊपरी कक्ष जैसी छोटी आराधना की जगह में भी पिता ने जोर देकर कहा कि यह सुसमाचार सामरिया में और पृथ्वी के छोर तक प्रचार किया जाएगा।
아버지께서 마가의 다락방 같은 그런 어떤 작은 예배당에서 사마리아 땅끝까지 복음이 힘주어 강조하시면서 말씀해 주실 때
उस समय सदस्य इस संदेश को अच्छी तरह से नहीं समझ सके, क्योंकि उन्होंने इसे अपने जन्म के समय से भौतिक दुनिया में प्राप्त अनुभवों और ज्ञान के लेस के माध्यम से देखा था।
식구들은 끝까지 바라보는 어떤 물리적 세계 속에서의 그 경험을 태어나서 자라면서 경험하고 그런 어떤 지식을 가지고 그 내용을 바라보니까 이해가 잘 안 되죠. 이렇게 작은 다락방이나 방 같은 곳에서 어떻게 사마리아 땅끝까지 이 복음을
हम मरकुस के ऊपरी कक्ष जैसी छोटी सी जगह से सामरिया में और पृथ्वी के छोर तक सुसमाचार का प्रचार कैसे कर सकते हैं?
그러나 하나님께서는 속에 계시니까 믿음의 세계 속에 있는 그 말씀을 이제 것입니다.
लेकिन चूँकि परमेश्वर विश्वास की दुनिया में रहते हैं, इसीलिए परमेश्वर ने विश्वास की दुनिया से अपना वचन दिया था।
그 말씀을 믿는 사람들이 하나가 생기고 열이 생기고 백이 생기고 그 대단한 어떤 활력을 가지고
जब परमेश्वर के वचन पर विश्वास करने वालों की संख्या एक से दो, दो से दस और फिर सौ हो गई, तो उनके वचन की विस्फोटक शक्ति शुरू हुई। जब उत्तरी अमेरिका में सुसमाचार का मार्ग खुलने लगा, तो दक्षिण अमेरिका में भी चर्च स्थापित होने लगे, जहाँ हमारा कोई संबंध नहीं था।
이게 일이 또 아무런 연고도 없던 남미 지역에 교회가
सुसमाचार केवल इसीलिए पूरा नहीं होता क्योंकि कोई वहाँ जाता है।
사람이 간다고 무조건 되는 복음이 아닙니다.
हमें विश्वास की दुनिया में आना चाहिए जिसमें परमेश्वर निवास करते हैं।
하나님의 믿음의 세계를 함께 이제 대동하고 갈 수 있는 되겠죠.
इसीलिए परमेश्वर कहते हैं, निरंतर प्रार्थना करो।
항상 쉬지 말고 말이죠.
हमारा सुसमाचार विश्वास की दुनिया के साथ होना चाहिए।
믿음의 세계에 정확한 우리 복음이 되어야 합니다.
यदि हम यह कहते हुए अपने ज्ञान पर घमंड करें कि मैं बाइबल को बहुत अच्छी तरह से जानता हूँ और मुझे दृढ़ विश्वास है, तो सुसमाचार का कार्य कभी भी नहीं हो सकता।
내 지식 자랑하고 내가 성경을 이렇게 내 믿음이 이렇게 높다는 걸 나타내서는 그 어떤 곳에도 역사는
भले ही हम भौतिक दुनिया में सीमित है, हमें हमेशा परमेश्वर के साथ चलना चाहिए, क्योंकि वह वही है जो विश्वास की दुनिया को संचालित करते हैं।
물리적 세계 속에 갇혀서 살아도 우리 안에는 항상 믿음의 세계를 운영하신 하나님을 모시고 다녀야 됩니다. 네. 그것이 진행될 때에
जब ऐसा होगा तो वचन सुनने वालों का हृदय प्रेरित हो जाएगा और लूदिया की तरह वे वचन को स्वीकार करेंगे।
말씀 듣는 상대방의 마음이 움직여지고 루디아처럼 그 말씀을 받아들일 뿐만 아니라 우리가 볼 때는 말씀을 받는 것 같지만 믿음의 세계를 영접했다고
हमारे लिए ऐसा लगता है कि वे परमेश्वर का वचन प्राप्त कर रहे हैं, लेकिन हम कह सकते हैं कि उन्होंने विश्वास की दुनिया को प्राप्त कर लिया है।
그래서 그때부터
इसीलिए सुसमाचार के द्वारा उनका परिवेश भी बदल जाता है
서서히 또 시작하고
और लूदिया के समान अधिक से अधिक लोग विश्वास में आते हैं।
루디아의 믿음이 또 다른 사람에게 전해지고 또 다른 사람에게 또 전해지고.
सभी लोगों, भले ही एक व्यक्ति लंबे समय से सत्य में हो और उसने उत्पत्ति से प्रकाशित वाक्य तक सौ बार बाइबल भी पढ़ी हो, लेकिन उसकी तुलना उस व्यक्ति से नहीं की जा सकती जिसने परमेश्वर के विश्वास की दुनिया को प्राप्त किया और परमेश्वर के वचन को अमल में लाया है।
그래서 오래전도 말씀을 많이 알고 창세기부터 요한계시록까지 뭐 백독을 한다고 할지 한 번 읽더라도 하나님의 믿음의 세계를 받아들이고 하나님의 말씀을 진행하는 그런 사람을
जब हमें परमेश्वर पर पूर्ण विश्वास होता है तो हमारी सारी आत्मिक शक्ति सक्रिय होने लगती है।
하나님에 대한 믿음을 갖게 될 때 영적인 어떤 힘이 그때부터 발현되기 시작하는 겁니다.
भाई और बहनों, यीशु ने कहा, यदि तुम में विश्वास है तो तुम इस पर्वत को उठा सकते हो और इसे समुद्र में फेंक सकते हो।
믿음은 이 산을 들어서 바다에 던지라 해도 그렇게
विश्वास में इतनी बड़ी चमत्कारी शक्तियाँ हैं।
그만한 어떤 신비한 힘을 가지고 있습니다.
कृपया यिर्मयाह की पुस्तक और उत्पत्ति में दिए गए वचनों को याद रखें।
예레미야서에서 주신 말씀이 또 창세기 하나님께서 여호와께 능치 못할 일이
परमेश्वर ने कहा, क्या यहोवा के लिए कुछ भी कठिन है? जब सारा ने पूछा, क्या सच में ऐसा हो सकता है?
이게 과연 이루어질 수 있겠습니까?
मैं प्रसव की उम्र पार कर चुकी हूँ और मेरे पति बूढ़े हो गए हैं, क्या अब मुझे संतान को जन्म देने का सुख मिलेगा?
나는 이미 효소가 내 주인도 이미 노쇠하여서 자손을 볼 날이
परमेश्वर ने उससे क्या कहा?
뭐라고 했습니까?
क्या यहोवा के लिए कुछ भी कठिन है?
능치 못할 일이
परमेश्वर ने कहा, तुम्हारा संदेह तुम्हारे लिए समझ में आता है, क्योंकि तुम इस तीसरी आयामी दुनिया की भौतिक सीमाओं तक सीमित हो, लेकिन क्या परमेश्वर के लिए कुछ भी असंभव है?
사는 이 3차원 세계로 사는 우리들에게는 그것이 불가능한 거 맞다. 그렇지만 하나님께
सभी लोगों, जब परमेश्वर हमें सामरिया में और पृथ्वी के छोर तक सुसमाचार का प्रचार करने के लिए कहते हैं, तो हमें केवल प्रचार करने की आवश्यकता होती है, उससे कुछ ज्यादा नहीं और कुछ कम करने की नहीं।
우리에게 땅끝까지 복음을 전파하라 그 이상도 그 이하도
तब परमेश्वर एक आत्मिक संकेत देते हैं ताकि हमारे सभी खोए हुए भाई और बहनें विश्वास की दुनिया में आत्मिक नेटवर्क के द्वारा परमेश्वर के पास लौट सके।
그 다음은 하나님 믿음의 세계 속에 그 영적 이로써 하나님 앞으로 돌아올 수 있는 영적인 어떤 신호를 음성을 다 듣게
क्या परमेश्वर उन्हें अपनी आवाज सुनने नहीं देते? आइए हम एक बार फिर इन सभी बातों को अपने हृदयों पर अंकित करें।
이 모든 내용들을 다시 한번 마음에 깊이 아로새겨서 하나님께서 사마리아 땅끝까지 때를 때를 끝까지 전해보라 우리가
जब परमेश्वर कहते हैं समय और असमय सामरिया में और पृथ्वी के छोर तक सुसमाचार का प्रचार करो, तब जो प्रचार करता है उसे सबसे अच्छा विश्वास रखने वाले के रूप में स्वीकार किया जाता है।
최고의 어떤 좋은 믿음, 제일 좋은 신앙의 길이요, 제일 좋은 인류를 구원할 수 있는
यह सारी मानव जाति को बचाने का सबसे अच्छा और एकमात्र तरीका है। जब हमें अपने स्वयं के कौशल, क्षमताओं या प्रतिभाओं के बजाय परमेश्वर पर विश्वास होता है, तो यरीहो का पतन और यहां तक कि लाल समुद्र का विभाजन भी आसानी से हो जाएगा।
기술 이런 것 믿음을 가지고 이 모든 것이 이루어지게 되었을 때 그 뒤에 무너지는 역사가 일어날 것이고 홍해가 갈라지는 역사가 일어날 것이며 아무것도 양식이 없었던 그 벌판에
केवल तभी हम जंगल में जहां भोजन नहीं है, हर दिन स्वर्ग से भोजन का उतरने की अद्भुत घटनाओं को देख पाएंगे।
매일같이 양식이 내려
क्या आप सहमत नहीं हैं?
일들을 우리가 목도할 수 있지 않습니까?
사마리아 끝까지 한 영혼도 마시고 모두가 일어나서
आइए हम एक भी आत्मा को न छोड़े और सभी लोग उठकर सामरिया से पृथ्वी के छोर तक ज्योति चमकाए। मैं आप सभी से एक बार फिर इस वर्ष को वह वर्ष बनाने के लिए कहना चाहूंगा जब हमारे सभी स्वर्गीय परिवार के सदस्य पिता और माता की बाहों में लौटते हैं।
그래서 사모님 다 그런 영광을 맞이할 수 있는 될 수 있기를 다시 한번 드리면서 말씀을 마치도록 하겠습니다.
इसके द्वारा मैं आज के उपदेश को समाप्त करना चाहूंगा। आपका बहुत बहुत धन्यवाद।
감사합니다.